आज है 23 मार्च 2024, दिन शनिवार। Welcome back to clean news UP. चलिए देखते हैं uttar pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। यूपी के 17 लाख किसानों को होने जा रहा बड़ा फायदा, योगी सरकार मुफ्त में देगी बायो डीकम्पोजर। यूपी के 17 लाख किसानों को बड़ा फायदा होने जा रहा है। योगी सरकार ने धान की पराली को बायो कंपोस्ट में बदलने के लिए किसानों को बायो डीकम्पोजर उपलब्ध कराने का फैसला किया है। वायु प्रदूषण का अहम कारक बने फसल अवशेष के निस्तारण में ये बायो डीकम्पोजर अहम है। आधिकारिक सूत्रों ने शुक्रवार को बताया कि सरकार पराली के प्रबंधन को लेकर बेहद गंभीर है और इसलिए कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट को प्रोत्साहित करने के साथ ही सरकार ने तय किया है कि वो धान की पराली को बायो कंपोस्ट में बदलने के लिए किसान को बायो डीकम्पोजर उपलब्ध कराएगी। 2 करोड़ लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी, सोली फ्री में खरीद सकेंगे एलपीजी सिलेंडर। पिछले साल नवंबर महीने में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राज्य के लाभार्थियों को साल में 2 बार मुफ्त एलपीजी सिलेंडर देने की योजना का ऐलान किया। ये 2 मौके दिवाली और होली के होंगे। इसी के तहत दिवाली पर लाभार्थियों को फ्री सिलेंडर दिया गया। अब होली त्योहार पर भी लाभार्थी इसका लाभ उठा सकते हैं। इस योजना के तहत 1.75 करोड़ से ज्यादा पात्र परिवार हैं। AKTU का निर्देश, college website पर दें फीस का ब्यौरा। AKTU ने सभी संबद्ध संस्थानों और कॉलेजेस को website पर फीस व अन्य शुल्क प्रदर्शित करने के निर्देश दिए हैं। निर्देश न मानने वालों पर कॉलेज पर नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। इस संबंध में सर्कुलर जारी कर दिया गया है। कुलपति प्रोफेसर जेपी पांडे ने बताया कि अक्सर देखने को मिलता है कि काउंसलिंग के दौरान निजी कॉलेज विद्यार्थियों को फीस व अन्य शुल्क कुछ और बताते हैं। वहीं जब छात्र प्रवेश लेने पहुंचता है तो अलग अलग सुविधाओं की मनमानी फीस मांगी जाती है। ऐसे में छात्र फंस जाता। railway station से Mahakumbh क्षेत्र तक भीड़ प्रबंधन की बनेगी नई योजना, अधिकारी फिर से करेंगे मंथन। अगले वर्ष लगने वाले Mahakumbh मेले में 40 करोड़ से अधिक श्रद्धालुओं के Prayagraj आने का अनुमान है। इसी आंकड़े को ध्यान में रखकर जिला प्रशासन और रेलवे प्रशासन अपनी तैयारियां कर रहा है। अभी तक 2019 कुंभ जैसे ही भीड़ प्रबंधन की व्यवस्था Prayagraj के railway station पर किए जाने की तैयारी थी, लेकिन अब इसमें संशोधन होगा। इसके लिए रेलवे और जिला प्रशासन Mahakumbh के दौरान railway station से Mahakumbh क्षेत्र तक भीड़ प्रबंधन के लिए नई योजना तैयार करेगा। Gauriganj से 25 रुपए में करें Prayagraj व 30 रुपए में Lucknow का सफर। Lucknow प्रतापगढ़ Prayagraj रेल ट्रैक पर संचालित Prayagraj संगम स्पेशल ट्रेन से सफर करने वालों के लिए राहत भरी खबर है। अभी तक इस ट्रेन से Gauriganj से Prayagraj सफर करने के लिए 50 रुपए देने पड़ते थे, लेकिन अब महज 25 रुपए ही खर्च होंगे। Lucknow के लिए 60 के स्थान पर 30 रुपए, रायबरेली व प्रतापगढ़ के लिए 30 रुपए के स्थान पर सिर्फ 15 रुपए ही किराया देना होगा।
यूपी बोर्ड मूल्यांकन पारिश्रमिक दर की बढ़ोतरी पर शासनादेश जारी करने की मांग। यूपी बोर्ड की कॉपीज के मूल्यांकन कार्य में शिक्षकों की ड्यूटी लगाई गई है। शिक्षकों को मिलने वाले मूल्यांकन पारिश्रमिक दरों की बढ़ोतरी का शासनादेश जारी न होने पर माध्यमिक शिक्षक संघ ने विभाग को चेतावनी दी। कहा कि बढ़ी हुई पारिश्रमिक दर पर फैसला न लेने पर मूल्यांकन कार्य नहीं किया जाएगा। चुनाव में मनमानी खर्चे पर लगेगी लगाम, पाई पाई का होगा हिसाब, चाय नाश्ते पर भी रहेगी नजर। लोकसभा चुनाव में प्रत्याशी मनमानी खर्च नहीं कर सकेंगे, उन्हें निर्वाचन आयोग को पाई पाई का हिसाब देना होगा। आयोग ने प्रत्याशियों को वस्तुओं की मूल्य सूची जारी की। एक समोसा आठ रुपए, एक चाय सात रुपए, लंच पैकेट के लिए साठ रुपए खर्च करने होंगे। इसके अलावा भोजन प्रति प्लेट नब्बे रुपए, पानी की बोतल बीस रुपए, लड्डू प्रति पीस दस रुपए, कॉफी के लिए पंद्रह रुपए खर्च कर सकेंगे। होली के मद्देनजर रोडवेज ने कसी कमर, सात रूट्स पर चार डिपो की 640 बसेस लगाई। होली के मद्देनजर रोडवेज ने कमर कस ली है। लोकल समेत सात रूटों पर आज से एक अप्रैल तक बरेली, रोहिलखंड, बदायूं और पीलीभीत डिपो की 640 बसेस का संचालन किया जाएगा। अगर किसी रूट पर बसेस की किल्लत या ब्रेकडाउन की समस्या रहती है तो इसके लिए संबंधित डिपो के एआरएम और वर्कशॉप के फोरमैन समेत सीनियर फोरमैन जिम्मेदार होंगे। सख्ती का असर, ई रिक्शा की बिक्री हुई आधी, ई ऑटो की सात गुना बढ़ी। कानपुर में नेशनल हाईवे और कई प्रमुख चौराहों पर प्रतिबंध का ई रिक्शा की बिक्री पर तगड़ा असर दिख रहा है। इस साल के तीन माह में जहां 5,500 ई रिक्शा पंजीकृत हुए, वहीं ई ऑटो की संख्या 11,000 है। इसकी वजह से ई रिक्शा निर्माताओं से लेकर विक्रेता और फाइनेंसर तक तालाबंदी की कगार पर पहुंच गए हैं। अलीगढ़ में 28 मार्च से शुरू होंगे नामांकन, कलेक्ट्रेट में शुरू हुई तैयारी। अलीगढ़ में लोकसभा चुनाव के लिए दूसरे चरण में नामांकन की प्रक्रिया 28 मार्च से शुरू होगी और 4 अप्रैल तक जारी रहेगी। इसको लेकर कलेक्ट्रेट में तैयारी शुरू कर दी गई। तस्वीर महल से वाहनों को रोकने के लिए बैरिकेडिंग की गई। उपजिला निर्वाचन अधिकारी पंकज कुमार ने बताया कि तस्वीर महल से कलेक्ट्रेट तक तीन स्थानों पर बैरिकेडिंग की गई। वहां पूरी जांच पड़ताल के बाद ही प्रत्याशी, प्रस्तावक, मुख्य चुनाव एजेंट आदि ही नामांकन करने जा सकेंगे। हाईकोर्ट का अहम फैसला। इलाहाबाद हाईकोर्ट की Lucknow पीठ ने शुक्रवार को एक अहम फैसले में यूपी मदरसा शिक्षा बोर्ड अधिनियम 2004 को असंवैधानिक करार दिया। न्यायमूर्ति विवेक चौधरी और न्यायमूर्ति सुभाष विद्यार्थी की खंडपीठ ने यह फैसला अंशुमान सिंह राठौर की याचिका पर दिया। इसमें अधिनियम की असंवैधानिक वैधता को चुनौती दी गई थी। भरोसा बढ़ा तो आय बढ़ी, शेयर और बैंकिंग बाजार में uttar pradesh की धमक। केवल उद्योगों में नहीं बल्कि शेयर बाजार और बैंकिंग में भी uttar pradesh की धमक पिछले सात साल में जबरदस्त बढ़ी है। पिछले इस सेक्टर में यूपी टॉप ट्वेंटी में भी नहीं था। आज निवेशकों की संख्या के मामले में यूपी महाराष्ट्र के बाद देश में दूसरे नंबर पर है।
डिजिटल लेन देन दस गुना से भी ज्यादा हो गया है। बैंकों का विस्तार हुआ, लोन दुगना हुआ। इसकी प्रमुख वजह यूपी की बदली छवि, रोजगार बढ़ने से युवाओं के पलायन में कमी, गांव-गांव का बैंकिंग नेटवर्क से जुड़ना, वित्तीय जागरूकता अभियान, प्रदेश में लोगों की आय में बढ़ोतरी और युवा व महिलाओं को स्वरोजगार के लिए चलाए गए अभियान। मोबाइल या लैपटॉप से पांच मिनट में बनेंगे वोटर। मतदाता बनने के लिए अपने मोबाइल या लैपटॉप से पांच मिनट में आवेदन कर सकते हैं। चुनाव आयोग ऑनलाइन मतदाता फॉर्म भरने के कई विकल्प दे रहा है। यदि वोटर लिस्ट में नाम नहीं है तो बिना देरी आवेदन करें ताकि इस लोकसभा चुनाव में अपने पसंदीदा प्रत्याशी को वोट दे सके। भाजपा इंडिया गठबंधन की यूपी की इन 18 सीटों पर होगी असली परीक्षा। uttar pradesh की 80 सीटों में से 18 सीटें ऐसी हैं जहां बीते दो चुनाव में कांटे का मुकाबला होता रहा है। इसमें सपा के गढ़ शामिल हैं। भाजपा की जद्दोजहद 2019 में सपा बसपा गठबंधन के द्वारा छीनी नौ सीटें वापस पाकर 80 का आंकड़ा हासिल करने की है। देखना दिलचस्प होगा कि इन 18 सीटों पर जो दलित वोट बैंक पिछले चुनाव में गठबंधन के साथ था, वो इस बार बसपा के लिए क्या रंग दिखाता है। ताजमहल के दीदार संग उठाएं गुजराती व्यंजनों का स्वाद। आगरा में शुरू हुआ 10 दिन का फूड फेस्टिवल। अगर आप आगरा घूमने के लिए अपने दोस्तों और परिवार के साथ आ रही हैं तो आप ताजमहल देखने के साथ ही यहाँ के मशहूर व्यंजनों का स्वाद तो लेंगे ही, लेकिन अब गुजरात के फेमस व्यंजनों का भी स्वाद ले सकेंगे, क्योंकि अब आपको एक ही छत के नीचे आगरा की मशहूर चाट और मुगलिया खाने के अलावा गुजराती खाने का भी स्वाद मिलेगा। इलेक्टोरल बॉन्ड ने भाजपा का बैंड बजा दिया, ध्यान भटका रही केजरीवाल की गिरफ्तारी पर बोले अखिलेश। सपा अध्यक्ष akhilesh yadav ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी को इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर हुए खुलासे से घबराई भाजपा की मुद्दों से ध्यान भटकाने की कोशिश करार देते हुए शुक्रवार को कहा कि भाजपा चाहे जितने नेताओं को जेल भेज दे, लेकिन जनता को जेल नहीं भेज सकती, जो आगामी लोकसभा चुनाव में उसे सबक सिखाएगी। शहर का ये चौराहा बनेगा सबसे सुंदर, जानिए क्या होंगी विशेषताएं। गोरखपुर में शहर के सबसे पुराने इलाकों में से एक असुरन चौराहे से होकर गुजरने वालों को जल्द ही बदल रहे गोरखपुर का एक और नजारा देखने को मिलेगा। नए बदलाव के साथ ये शहर का सबसे सुंदर चौराहा बन जाएगा। पीडब्ल्यूडी की तरफ से सुंदरीकरण का कार्य कराया जा रहा है। चौराहे पर जहां लोकनायक जयप्रकाश नारायण की मूर्ति लगी, वहां एक त्रिभुजाकार डिजाइन बनाई जाएगी। अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा के बाद एक करोड़ बारह लाख भक्तों ने किए श्री राम लला के दर्शन। अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा को शुक्रवार को दो माह पूरे हो गए। इसके साथ ही यहां दर्शन पूजन के लिए आने वाले भक्तों की संख्या में निरंतर वृद्धि देखी जा रही है। 22 जनवरी से लेकर 20 मार्च तक एक करोड़ बारह लाख श्रद्धालुओं को भगवान रामलला के दर्शन का सौभाग्य प्राप्त हो चुका है।
कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता बोले, दूसरे राजनीतिक दलों का गला घोंटकर आगे बढ़ना चाह रही भाजपा। कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता अभय दुबे ने प्रेस वार्ता में कहा कि भारतीय जनता पार्टी अन्य राजनीतिक दलों का गला घोंटकर आगे बढ़ना चाहती है। एक एक कर वो राजनीतिक दलों पर हर प्रदेश में प्रहार कर रही है। प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय पर प्रेस वार्ता में उन्होंने कहा कि आजाद भारत का सबसे बड़ा घोटाला इलेक्टोरल बॉन्ड है। मौलाना शहाबुद्दीन बोले, सीएम अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी पर हो रहे धरना प्रदर्शन से दूर रहे मुसलमान। ऑल इंडिया मुस्लिम जमात के राष्ट्रीय अध्यक्ष मौलाना मुफ्ती शहाबुद्दीन रजवी ने शुक्रवार को कहा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को शराब घोटाले मामले में दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। उनके समर्थन में दिल्ली और उसके अलावा कुछ जगहों पर धरना प्रदर्शन शुरू हो गया। इसमें टोपी लगाकर मुसलमान भी भाग ले रहे हैं। मौलाना ने अपील करते हुए कहा कि मुसलमान इस तरह के धरना प्रदर्शन में भाग न लें, ऐसे कार्यक्रमों से दूरी बनाकर रखें। इसरो ने फिर किया कमाल, देश के पहले रीयूजेबल रॉकेट पुष्पक का सफल परीक्षण। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने पुष्पक नामक अपने पहले रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल यानी पुनः इस्तेमाल होने वाले पहले लॉन्च वाहन की लैंडिंग मिशन को सफलतापूर्वक अंजाम दिया है। यह परीक्षण शुक्रवार को कर्नाटक के चित्रदुर्ग के पास चल्लकेरे में एरोनॉटिकल टेस्ट रेंज में सुबह सात बजकर दस मिनट पर किया गया। फ्री राशन वितरण में हो रही है दिक्कत, होली से पहले क्या सभी मिल पाएंगे गेहूं, चावल, बाजरा? होली तक सभी कार्ड धारकों को निःशुल्क राशन वितरण की राह में सर्वर का रोड़ा खड़ा हो गया। राशन वितरण शुरू हुए एक सप्ताह हो गया और कोटे की दुकानों पर कार्ड धारकों की लाइंस लगी हैं। कार्ड धारकों को राशन पाने के लिए तीन तीन घंटे लाइंस में खड़ा होना पड़ रहा है। इस दौरान कोटेदार और कार्ड धारकों के बीच नोकझोंक भी हो रही है। कोर्ट से सुनाया फैसला, 28 मार्च तक ईडी रिमांड पर केजरीवाल। दिल्ली शराब नीति केस में पीएमएलए कोर्ट मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की रिमांड पर फैसला सुना दिया है। कोर्ट ने ईडी को छह दिन की रिमांड दी है। सुनवाई के दौरान ईडी ने दावा किया कि इस केस से जुड़े कई सारे इलेक्ट्रॉनिक सबूत मिटाए गए, कई सारे फोन तोड़े गए। केजरीवाल दिल्ली शराब नीति को बनाने में सीधे तौर पर शामिल थे। होली नहीं मनाएगी आम आदमी पार्टी, 26 को पीएम आवास का घेराव। दिल्ली सरकार में मंत्री गोपाल राय ने बताया कि 26 मार्च को आम आदमी पार्टी पीएम आवास का घेराव करेगी। उन्होंने कहा कि आज दिल्ली के शहीदी पार्क में आपके सभी दिल्ली विधायक, पार्षद और इंडिया गठबंधन के अलग अलग नेता तानाशाही के खिलाफ शपथ लेंगे। इतना ही नहीं, आप केजरीवाल की गिरफ्तारी के खिलाफ होली कार्यक्रम नहीं मनाएगी। सीएम योगी के प्रयासों से अखिलेश का हुआ सफल रेस्क्यू, परिजनों ने मिलकर जताया आभार। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के प्रयास ने एक ही दिन के भीतर रंग दिखा दिया। मेघालय में अपहृत Lucknow निवासी मैकेनिक और सुपरवाइजर अखिलेश सिंह चौहान को सकुशल मुक्त करा लिया गया है। इसके बाद अखिलेश की पत्नी शीला सिंह चौहान और पुत्र सूरज चौहान ने शुक्रवार को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से उनके सरकारी आवास पर मुलाकात कर आभार जताया। तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।